दिल्ली में तीसरी बार सत्ता परकाबिस होंगे अर्विन केजरिवाल आम आदमी पार्टी को बंपर बहु मत रुजानों में बासेट सीट परटका आम आदमी पार्टी का आखड़ा आठ पर जूल रही है बीजेपी कायम है आज तक आक्सिस माई इंडिया सववे का जल्वा दिल्ली चुनाओं में पूरी तरह सठीक रहा अनुवान आम आदमी पार्टी की शांदार जीट से गदगद हुए अर्विन केजरिवाल बंपर जीट के बाद बजरंग बली के दर्बार में पहुंचे अर्विन केजरिवाल पूरे परिवार के साथ की पूजा अभी हनुमान मंदिर होके आ रहे हैं और हनुमान जी सब का भला करेंगे आम आदमी पार्टी की शीट पर केजरिवाल के परिवार ने भी जताई फुशी पत्वी के जन्दिन पर दिल्ली के सीम को मिला तोफा पटपडगन से कड़े मुकाबले में फसने के बाद आखिरकार विजई हुए मनीश से सोधिया जीत के बाद मंदिर में फूजा ती केजरिवाल के सातों मंतरियों ने मारी बाजी सतेंदर जैन ने दर्ज की शकूर वस्ती से जीत कालकाजी से आतिशी मार लेना ने हासिल की जीत, राजेंदर नगर से विजई रहे राधव चड़ा आज जो जीत हुई है ये दिल्ली की जनता की जीत है और केजरिवाल मॉडल आफ डेवलप्मेंट की जीत है जीत के बाद आमाद्मी पार्टी के कारेकरताओं ने मनाया जश्न पार्टी दफ्तर पर खूब नाच गाना हुआ केजरिवाल के एक फैन ने आमाद्मी पार्टी दफ्तर के बाहर मुफ्त में बाटा कोल्डरिंग लिखा ड्रिंक एन फाइट अगेंस्ट करप्शिन पूरा दम लगाने के बाद भी दिल्ली चुनाओं में बीजेपी बेदम दहाई तक नहीं पहुंचा आंकड़ा दिल्ली की जनता का ये जो जनादेश है उसको सर माथे रखते हुए मैं अर्विंद केजरिवाल जी को बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ जबर्दस्थार के बाद बाट फूट पर बीजेपी परवेश वर्मा बोले लोगों को पसंदाई केजरिवाल की फ्री स्कीम प्रवा में भैग गए हैं मैं अपने उपर लेता हूँ और मैं शीज जुगाता हूँ जो भी दिल्ली की जनता ने जो पैसरा किया उसके आगे शीज जुगाता हूँ कि मन्थन करना होगा कि क्या बज़ा रही लोकसवा में कॉंग्रेस के निता अधिरंजन चौदुरी ने केजरिवाल को दी बथाई कहा दिल्ली में हुई विकास के अजेंडे की जीत जीत हुई है दिल्ली बास्टी को धन्यवाद करना चाहता हूँ और साथ यह जो अरविंद के जोल जीत हासिल किया उनको भी मैं बजाई देना चाहता हूँ दिन भर कॉंग्रेस दफ्तर में पस्रा रहा सन्नाटा मीडिया के सामने आने से बच्चते रहे बड़े निता कारेकरताओं ने मनाया जशन, सीम केजरिवाल की तस्वीर को मिठाई खिलाई पटना में भी आमादमी पार्टी के कारेकरताओं ने जीत का जशन मनाया, कारेकरताओं ने होली मनाय जम कर ठुमके लगा दिल्लीवे नतीजों के बाद आमाद्मी पार्टी के सांसदों ने जश्न मनाया संसद में मिठाई बाटी ओकला इलाके के माना तुल्ला खान की बंपत जीत बीजेपी के ब्रहम सिंग के खिलाफ 70,000 से ज्यादा वोटों से जीते हर्याना के हिसार में केजरिवाल के पैत्रिक घर पर मना जीत का जशन नतीजों के समय टीवी से चिपका रहा सीएम के चाचा का परिवार पंजाब के फरीद कोट में भी आमाद्मी पार्टी के कारेकरताओं ने मनाया जशन लड़ू बाठ कर जाहिर की जीत की खुशिक शाहिन बाग में अब भी जारी है धरना प्रदर्शन जामिया में पुलीस के लाठी चार्ज के खिलाफ लोगों ने मौन वरत रखा है पुलीस ने एक बार फिर से शुरू की प्रदर्शन कारियों से बातचीत की कोशिश सबत्रफ अरवरी को सुप्रीम कोट में होनी है सुनवाई कानपूर में जारी है नागरिक्ता कानून का विरोध प्रदर्शन पर बैठी महिलाओं ने कहा जब तक नहीं हटेगा C.E.A. तब तक धरना करेंगी लंदन आइकोर्ट में शुरू हुई विजय मालिया के तत्यारपण को लेकर अपील पर सुनवाई तीन दनों तक चलेगी कानूनी जिरे बीजेपी ने मनाई दीन दयाल उपाध्याई की बरसी राष्ट्रे अध्यक्ष जेपी नड़्डा ने शध्धान जिली दी 24 फरवरी को दो दिनों के भारत दौरे पर आ रहे हैं अमेरिकी राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम एहमदाबाद भी जाएंगे अमेरिकी राष्ट्रपती केमचो कारिकरम को करेंगे संबोध है 24 फरवरी से चुरू होने वाले ट्रम के दौरे में लग सकती है कई एहम सौदों पर मोह और दोनों देशों में मजबूत की जाएगी रणिमी तिक साज़िदारी मंद्यप्रदेश के शिवपूरी में कन्यादान की राषी को लेकर डीम से उलजी एक लड़की मैला कलेक्टर ने नहीं किया समस्या का निक्तारा मुझाफर्पूर शेल्टर होम केस में दिली के साथ एक कोर्ट ने सुनाया फैसला मुख्यार ओपी विजिश ठाकुर को आजी इवन खैद निर्भयार इत केस में कोर्ट पहुंचे पीड़ता के माता-पिता नया डेथ वारंट जारी करने की मांग असम के दीबा में प्रदर्शन के दौरान जोरदार बवाल पुलिस से भीड़े प्रदर्शन कारी जारकन के रामगड में गयास पाइपलाइन बिछा रही कमपनी का गाउंवालों ने किया विरोब लाठी डंडे लेकर कर्मचारियों को खदेडा राजस्तान के भीलवाड़ा में रोडवेज की बस ने कार को टक्कर मारी वेवाहिक कारिकरम से लोटते हुए नौ लोगों की मौट पंजाब के मोगा में लुधियाना हाइवे पर धुंद की वज़े से दर्दनाख हादसा चार की मौट मतुरा में मामूली पारिवारिक विवाद में चली गोली, पती की मौत, मा बेटी की हालत गंभीर जमशेदमुर में 25 साल के युवक्ती लाश मिलने से हर कम अर्ध नग्न अवस्था में कुझला हुआ सर मिला बीवानी में रोडवेज बसने, बाइक कुमारी टकर, अज़से में मा बेटी और दादा की मौत वश्यमंगाल के उत्तरी 24 परगना के सरकारी स्कूल के बाहर धमाका चाठ चात्र जखमी एक की हालत नाज़ू सोनिपत में सामने आया दिल दहलाने वाला वाक्या, बाइक सवारों ने होमगार्ड के जवान को सड़क पर घसीटा 18 साल कुराने मौबलिंचिंग मामले में मौंगेर की पास्ट्राक कोट ने सुनाई सजा 14 को उम्र गैद महराश के कोलापुर में फाइरिंग से हरकम वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस ने आरूपी को दबुचा हिमाचल के कुंडू में करीब 12 किलोग्राम चरस्त के साथ एक शक्स गिरफतार मंदिर में पुजारी है आरूपी बिहार के रोतास में आग लगने से सौद उताने जल कर खाक मुआवजे के आश्वासन के बाद शांत हुआ लुगों का घुसा वंडे सीरीज में भारत की क्लीन स्वीप से हार न्यूजीलिंड ने तीसरा वंडे पांच विकेट से जीता भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दिया था 297 रनों का लक्ष केल राहूल ने खेली थी 112 रनों की पाई यूजीलिंड के ओपनर्स ने रखी जीत की नीव 106 रन की हुई सलामी साज्यदारी मार्टिन गप्टिल हेंडरी निकल्स और ग्रांड हूम ने जमाई अर्दशतक रॉस टेलर मैन अफ़ दे सीरीज करारी हार के बाद बोले विराट कोली अंतर राश्ट्रेस तरकी नहीं थी हमारी फिल्डिंग जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में साथ मार्ट से होगा विंटर गेम्स का आयोजन पांच दिन चलेगा खेलो इंडिया 236 अंकों की बढ़त के साथ 41,216 पर बंद हुआ सैंसिक्स निफ्टी 76 अंक बढ़कर 12,107 पर बंद मंगलवार को सोना 112 रुपे की गिरावट के साथ 44,279 पर पहुंचा जान्दी 108 रुपे गमा कर 47,152 रुपे पर दुखिले वित्मंत्री ने किया अर्थ वेवस्था में सुधार के संकेत मिलने का दावा कहा निवेश खपत बढ़ाने और निर्यात बढ़ाने के कदमों का असर दिखा अक्तूबर दिसंबर तिमाही में सिंडिकेट बैंक का मुनाफ़ा बढ़कर 435 करोड पर पहुंचा पिछले साल की तीसरी तिमाही में 108 करोड था नेट प्रॉफिट बैंक में बढ़ोदा ने सस्ता किया कर्ज MCLR में 10 बेसिस पॉइंट्स की कटोथी जन्वरी में म्यूच्वल फंड में 1.2 लाग करोड का निवेश AUM बढ़कर 27.8 पांच लाग करोड इंडिकोंने सस्ते टिक्टों के लिए शुरू की 4 दिन की वालेंटाइन सेल 999 रुपे में मिलेगा सबसे सस्ता टिकेट सेल टॉस और कॉंसिप्ट सॉनिट के बाद किया लाएगी नई SUV आर्टिका मराजों से होगा मुकाबला इंडियन ऑनलाइन क्याब सर्विस ओला अब लंदन में भी होगी शुरू कंपनी फाउंडर भाविश अगरवाल ने ट्विटर पर जानकारी दू रेड्मी ने भारत में लॉंच किया रेड्मी 8A डूल 6,499 रुपए से शुरुआत सरकार ने किया पोल्टरी उत्पादों का कोरोना वाइरस से कोई सम्मंध न होने का दावा कहा चिकन मटन से नहीं फैलती है बेमारी कोरोना वाइरस के असर से स्मार्टफोन की विक्री में गिरावट की आशंका कमतनियों के उत्पादन ठप होने से हो सकती है 12% की गिरावट कोरोना वाइरस से बनारसी साड़ी के कारुबार को बड़े नुकसान की आशंका सालाना 200 करोड का है बनारसी साड़ियों का कारुबार कुरोना वाइरस से पांच महीने के न्यूंतम स्तर पर पहुंचा पेट्रिल, मंगलवार को पेट्रिल 16 पैसे, डीजल 20 पैसे प्रती लीटर सस्ता हजार से उपर पहुंची चीन में कुरोना वाइरस से मरने वालों की संख्या, 24 घंटे में 108 लोगों की मौत अब तो 42,000 से अधिक लोगों में कुरोना वाइरस की पुष्टी 24 घंटे में सामने आई करीब 30,000 ने मामले कुरोना वाइरस के लिए वाक्सीन तैयार करने में जुटे इंगलंड के वैग्यानिक चुहे पर शुरू किया प्रयोग नियोफ के टाइंग स्क्वेर पर उतरा पाँच फीट लंबा रोबोट कुरोना वाइरस के बारे में लोगों को जानकारी दे रहा है जिपैन के योकोहामा पोर्ट पर खड़े क्रूज डाइमन्ड प्रिंसिस में कुरोना वाइरस के 65 और मरीज मिले कई भारतिय भी सवार सिंगपॉर में एशिया के सबसे बड़े एर शो का आगाज कुरोना वाइरस के चलते आयो जन फीका मंगाल के खाडी में नाव डूबने से बड़ा हादसा बांगलदेश में रह रहे 15 रोहिंग्या शरणार्थियों की मौत दो नाओं में सवार मुगर मिलिश्या जा रहे ते करी 300 रोहिंग्या शरणार्थी सेंट मार्थिन वीप के पास डूब गई नाओ इराक की राजधानी बगदाद में भीश और ठंड के बीच दर्शक की पहली बर्फबारी खेलते नजर आये स्थानिये लोग और बच्चे नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहें आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले